यही संदेश पूरे देश के लिए लेकर जा रहे हैं। अरे आपको तो किसी से मिलने के पहले Bihar को तो बचा लीजिए। क्यों Bihar की बर्बादी की कहानी लोगों को सुनाने जा रहे हैं? पूरा देश जान रहा है Bihar की बर्बादी के बारे में। और आपका जब उप मुख्यमंत्री जो आपका सहयोगी दल है आरजेडी, सदन में घोषणा किया है कि नहीं प्रधानमंत्री बनेंगे। स्पष्ट उन्होंने कहा कि ये प्रधानमंत्री नहीं बनेंगे, तो फिर किसके बलबूते उछल करके जा रहे हैं? अपने बलबूते कभी सरकार Bihar में न बना सके और चले हैं पूरे देश का नेतृत्व करने।
नमस्कार, आप News4Nation देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ वंदना। 2024 के लोकसभा चुनाव को लेकर सियासत गर्म है। बता दें कि Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार आज इन्हीं मामलों में दिल्ली जा रहे हैं, जहां कांग्रेस के बड़े-बड़े नेताओं से उनकी मुलाकात होने वाली है। हालांकि विपक्ष इस पर तंज कसते हुए कहा है कि जिस तरह से पिछले दफे कांग्रेस के नेत्री सोनिया गांधी से मिलने गई, मिलने गए थे नीतीश कुमार, जहां उनको खाली हाथ लौटना पड़ा था, इस बार फिर वह मंसूबे को पालते हुए दिल्ली जा रहे हैं। इस बार भी उन्हें खाली हाथ ही लौटना पड़ेगा। पहले हम आपको सुनवाते हैं कि क्या कुछ कहना है Bihar विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष विजय कुमार सिन्हा का।
देखिए, इनको Bihar की बर्बादी का संकल्प को पूरा कर चुके हैं। अब ये Bihar की बर्बादी और तबाही से लोगों को अवगत कराने जा रहे हैं। क्या विजन लेके जा रहे हैं कि Bihar में जिस महामारी को भारतीय जनता पार्टी एनडीए गठबंधन रोकने का प्रयास किया और फिर से वो बीमारी महामारी में आप बदल रहे हैं। न अपराध रुक रहा है, न भ्रष्टाचार रुक रहा है। एक एक व्यक्ति पांच पांच विभाग को लेकर के, बड़े बड़े विभाग को लेकर शासन चला रहा है और वो शासन के अंदर भ्रष्टाचार चरम पर पहुंच रहा है। यही संदेश पूरे देश के लिए लेकर जा रहे हैं। अरे आपको तो किसी से मिलने के पहले Bihar को तो बचा लीजिए। क्यों Bihar की बर्बादी की कहानी लोगों को सुनाने जा रहे हैं? पूरा देश जान रहा है Bihar की बर्बादी के बारे में। और आपका जब उप मुख्यमंत्री जो आपका सहयोगी दल है आरजेडी, सदन में घोषणा किया है कि नहीं प्रधानमंत्री बनेंगे। स्पष्ट उन्होंने कहा कि ये प्रधानमंत्री नहीं बनेंगे, तो फिर किसके बलबूते उछल करके जा रहे हैं? अपने बलबूते कभी सरकार Bihar में न बना सके और चले हैं पूरे देश का नेतृत्व करने। जिनसे अपना जिला Bihar शरीफ में दंगा हो गया, Bihar शरीफ के लोग त्राहिमाम में है, झूठे केस में लोग को फंसा रहा है, उसकी आंसू पोंछने की फुर्सत नहीं है और दिल्ली चल करके दंगाइयों के हौसला को बुलंद करने के लिए जा रहे हैं, अपराधियों और भ्रष्टाचारियों के मनोबल बढ़ाने जा रहे हैं। जाइए, मुबारक हो। सभी अपराधी और भ्रष्टाचारी की जमात को एक जगह जुट एकजुट कर लीजिए ताकि उनकी गिरफ्तारी में आसानी होगी। आने वाले सरकार ईमानदारी के साथ जेपी और लोहिया जी के जो समाजवादियों के बड़े लीडर थे, जाति विहीन समाज बनाएंगे, भ्रष्टाचार मुक्त राष्ट्र बनाएंगे, ये सब आप ही पर लागू होगा।
जानबूझ करके फंसाया जा रहा है।
समाजवादियों के चोला ओढ़कर जो भ्रष्टाचार को चरम पर पहुंचा रहे हैं और जातीय उन्माद पैदा करने का खेल खेल रहे हैं, इनका चेहरा उघार होगा और पूरा देश इन लोगों को देखेगा। जो कांग्रेस के विरुद्ध लड़ करके आए थे, आज उसी के गोद में बैठकर एक नए वातावरण बनाने के खेल खेल रहे हैं और एक ईमानदार राष्ट्र के प्रति समर्पित भ्रष्टाचार मुक्त राष्ट्र बनाने वाले प्रधानमंत्री के विरुद्ध लड़ने के लिए कितनों गलबहियां कर लें, लेकिन सफल नहीं होंगे। पूरा देश और पूरी ताकत से दो तिहाई से ज़्यादा बहुमत इस बार भारतीय जनता पार्टी को देगा।
सुना आपने कि क्या कुछ कहा उन्होंने? साफ तौर से कहा कि नीतीश कुमार जिस तरह से पीएम बनने की ख्वाब देख रहे हैं वह कभी पूरा होने वाला नहीं है। अपने दम पे नीतीश कुमार कभी सरकार नहीं बना पाए हैं तो पीएम का ख्वाब कैसे देखेंगे। इसका बस इतना ही। बने रहिए News4Nation के साथ। तब तक कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। धन्यवाद।